हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका IGNOU BABA में। I hope you are doing well. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा IGNOU द्वारा लॉन्च किए गए एक न्यू कोर्स के बारे में। कोर्स का नाम है master of art in geoinformatics. Video में मैं कंप्लीट डिटेल में बात करूंगा कि इसमें एडमिशन के लिए कैसे अप्लाई करना है, मीन्स एडमिशन का क्या प्रोसीजर होगा, जो हमारा प्रोग्राम है उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, इसका फीस स्ट्रक्चर कैसा है, इसमें Medium of Instruction क्या रहेगा, इसका ड्यूरेशन क्या होगा, कोर्स के अदर डिटेल भी डिस्कस करूंगा। तो वीडियो का एंड तक देखिएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग और मज़ेदार वीडियो होगी क्योंकि इसमें आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि जो ये कोर्स है IGNOU के Planning एंड डेवलपमेंट डिवीज़न द्वारा लॉन्च किया गया है। 9 जून को ये नोटिफिकेशन आया था इंटरनली, लेकिन IGNOU ने इसे बाद में अपने ऑफिशियल वेबसाइट और ट्विटर हैंडल पे रिलीज़ किया। ठीक है, इसमें सबसे पहले ध्यान देने वाली जो बात है आपको ये है कि इसका एक कोड है। IGNOU में हमारे जितने भी प्रोग्राम या कोर्स होते हैं उनको अगर हमें सर्च करना होता है गूगल पे, उनके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन निकालनी होती है तो हमें उनका कोड पता होना चाहिए। तो जो हमारा ये कोर्स है MSc in Geoinformatics, इसका एक कोड है जिसका नाम है MSCGI। ठीक है, MSCGI इसका कोड है। अगर आप इसे गूगल पे सिंपली IGNOU MSCGI के नाम से सर्च करेंगे तो इसकी सभी डिटेल निकल जाएगी। ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि इसका कोर्स कोड क्या है। नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान में रखने वाली ये है कि जो ये हमारा कोर्स है ये ODL Mode में है। देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है, the programme MSc Geoinformatics will be offered through ODL mode from July 2023 session. देखिए आपको ब्रीफ में बता देना चाहता हूँ कि जो IGNOU है इसमें एजुकेशन के दो मोड है, एक ODL, एक है ऑनलाइन। ODL में क्या होता है, IGNOU आपको एक स्टडी सेंटर अलॉट करता है जिसमें आपको संडे सैटरडे को विजिट करना होता है और वहाँ पर पढ़ाई होती है और आपको उन क्लासेस को अटेंड करना होता है। और इसके जितने भी कंपोनेंट है सब्जेक्ट मतलब कोर्स के, इस मतलब लाइक आपके प्रोजेक्ट होंगे और इसमें असाइनमेंट होगा, वो सभी आपको ऑफलाइन कंप्लीट करना होता है, एग्जाम भी ऑफलाइन ही देना होता है। लेकिन जो ऑनलाइन प्रोग्राम है उसमें सभी कंपोनेंट यानी कि पढ़ाई से लेके असाइनमेंट, प्रोजेक्ट वगैरह सभी ऑनलाइन होता है, सिर्फ और सिर्फ एग्ज़ाम जो है वो ऑफलाइन होता है। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि IGNOU में एजुकेशन के मोड का क्या मतलब है, एक ODL एक ऑनलाइन। तो जो हमारा ये कोर्स है MSc Geoinformatics, ये ODL Mode में है। अब मैं बात करता हूँ इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इन्होंने बहुत ही सिंपल रख रखा है। ठीक है, MSc course है, यानी कि सिंपली आपको पता चल रहा है कि आप ग्रेजुएट हैं हों तभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और ग्रेजुएट भी किससे, साइंस के डिसिप्लिन से। अगर साइंस के डिसिप्लिन से नहीं है तो इसमें एक और मतलब इसमें रखा गया है कि आर्ट के कौन से कैटेगरी के स्टूडेंट आ सकते हैं, मैं अभी वो बताऊंगा, आगे लिखा भी हुआ है। पर सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ साइंस वालों के लिए। तो अगर आप साइंस में, इंजीनियरिंग में, आर्किटेक्चर में, Planning में, Computer Application यानी कि आपका पता होगा ये BCA, ठीक है, Bachelor of Computer Application, उसी का यह इन्होंने यहाँ पर Computer Application लिख रखा है। और नेक्स्ट है आपका Information Technology. ये सभी वो कोर्सेज हैं ग्रेजुएशन बेस्ड, जिनमें अगर आपने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखी है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, देखिए यहाँ पर कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपका इसमें ऑनर्स डिग्री है या प्रोग्राम डिग्री है, इन्होंने ऐसा कुछ लिखा ही नहीं है, तो हमको उसको कंसिडर करना ही नहीं है, ठीक है। सिंपली इन्होंने लिख रखा है Graduate in Science, साइंस से आपने ग्रेजुएशन की है, चाहे वो प्रोग्राम है या कॉम मतलब क्या कहते हैं ऑनर्स डिग्री है, मतलब आपने इसमें क्या कहते हैं कि केमिस्ट्री से की है, फिजिक्स से की है, या मेजर क्या है, माइनर क्या है, इससे कोई मतलब नहीं है। सिर्फ और सिर्फ आपके पास ग्रेजुएट की डिग्री है साइंस में, इंजीनियरिंग में, आर्किटेक्चर में, Planning में, Computer Application में, Information Technology में, फ्रॉम ए रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी। मान लीजिए कि मतलब जो आपकी यूनिवर्सिटी है उसको यूजीसी से मान्यता प्राप्त होना चाहिए, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फिर बाद में इन्होंने एक यहाँ पर और लगा रखा है, या Master of Art in Geography. अगर आपने अपनी graduation Master of Art in Geography है, मतलब कि आपके पास जियोग्राफी ऑनर्स है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यानी ह्यूमैनिटीज़ के कौन से ब्रांच के स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, आर्ट के कौन से ब्रांच के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, जिनके पास जियोग्राफी में ऑनर्स है। अब देखिए, अगर आपके पास जियोग्राफी में प्रोग्राम है और आपने उसमें जियोग्राफी मतलब सॉरी आपने आर्ट सब्जेक्ट अपना ग्रेजुएशन में अपना आर्ट रख रखा है, ह्यूमैनिटीज़ है, और आपने जियोग्राफी एज अ सब्जेक्ट पढ़ रखा है, तो आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। यहाँ पर इन्होंने जो लिखा है Master of Art in Geography, इसका मतलब ये है कि आपके पास जियोग्राफी में ऑनर्स की डिग्री है, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो I hope कि एलिजिबिलिटी का जो मतलब यहाँ पर क्राइटेरिया दिया हुआ है वो आपको क्लियर हो गया होगा। Medium of Instruc इंग्लिश है, अपने आप में अंडरस्टूड है कि ये जियो इन्फॉर्मेटिक्स एक मतलब साइंस का सब्जेक्ट है, साइंस का फील्ड है जियो इन्फॉर्मेशन। तो इसमें जितने भी हमारे कोर्स मटेरियल अवेलेबल है वो ज़्यादातर मतलब इंग्लिश में है ज़्यादा स्टफ, तो इन्होंने इसको इंस्ट्रक्शन को इंग्लिश में रख रखा है। मिनिमम ड्यूरेशन आपका दो साल का है, टू ईयर का, क्योंकि जितने भी एमएससी के कोर्सेस होते हैं दो साल के होते हैं। इसमें आपको मैक्सिमम चार साल देगा IGNOU, अगर आप दो साल में इसको क्लियर नहीं कर पाते सभी कंपोनेंट को, ठीक है, यानी सभी सब्जेक्ट के एग्जाम क्लियर नहीं कर पा रहे हो आप, तो इसमें चार साल में आप इसको कवर कर सकते हो। इसका फीस स्ट्रक्चर 15,700 पर एनम, ठीक है। अब देखिए ये पर एनम है, यानी आपका ये कोर्स कितने साल का है, दो साल का है, यानी कि एक साल की फीस अगर आपकी पंद्रह हज़ार सात सौ है तो दो साल की फीस इसमें कितनी होगी आपकी इकतीस हज़ार चार सौ रुपये, ठीक है। I hope आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। प्रोग्राम डिटेल में बात करूँ यहाँ पर तो दोस्तों, तो इसमें टोटल 80 क्रेडिट है। अब ये 80 क्रेडिट क्या है मैं आपको वो भी एक्सप्लेन कर देता हूँ। IGNOU में क्या सिस्टम है, एक सिस्टम है जिसका नाम है सी बी सी एस, यानी कि चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम। ये बहुत ही बेहतरीन मतलब प्रोग्राम है सेंट्रल गवर्नमेंट का। आपने एक सुना होगा I think academic credit bank, आपने ऐसा कुछ सुना होगा।
उससे ही रिलेटेड है ये। एकेडमिक क्रेडिट बैंक को इसीलिए बनाया गया है कि जितने भी इंस्टीट्यूशन है जिसमें सीबीसीएस सिस्टम है, जिसमें स्टूडेंट क्रेडिट के अकॉर्डिंग कोर्स चूज़ करते हैं, उनको क्रेडिट के अकॉर्डिंग सब्जेक्ट दिया जाता है। अगर वो जितने क्रेडिट कंप्लीट करेंगे, चाहे वो एक साल में करते हैं, मान लीजिए कि आपने इस कोर्स को कम मतलब इसमें इनरोल किया, आपने पहला सेमेस्टर पढ़ा और फिर आप मतलब किसी अनसर्टेन रीज़न के कारण इसको छोड़ दिया आपने, तो आपने जितने भी क्रेडिट के सब्जेक्ट पढ़े ना, वो आपका वेस्ट नहीं जाएगा। वो क्रेडिट फर्दर आप कभी दूसरे इंस्टीट्यूशन में गए, एडमिशन लिया या कुछ किसी दूसरी जगह गए, किसी दूसरी यूनिवर्सिटी में, तो वो क्रेडिट आपकी मतलब आपके साथ जा सकती है उस दूसरी यूनिवर्सिटी में, फिर आपको वो सब्जेक्ट दोबारा वहाँ पर पढ़ना नहीं पड़ेगा। जो आपका एकेडमिक क्रेडिट बैंक है उसमें स्टोर हो जाएगा। बहुत ही बेहतरीन फीचर है दोस्तों ये, ठीक है। और IGNOU में इसका यूज होता आया है, 2019 से ही IGNOU ने सीबीसीएस सिस्टम की शुरुआत कर दी थी। और जो हमारा एकेडमिक क्रेडिट बैंक है ये भी I think मतलब पूरी तरीके से अभी भी इनरोल नहीं हुआ है, मतलब बहुत ही बड़े लेवल पे इसको इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है, अभी भी इम्प्लीमेंट हो रहा है, लेकिन I think 2021 से ही स्टार्ट हो गया था ये। तो अब देखिए इसमें 80 क्रेडिट के टोटल आपको सब्जेक्ट पढ़ने हैं। इसमें एग्जामिनेशन मोड सेमेस्टर वाइज होगा, आपको समझा देता हूँ ये भी। IGNOU में ए, मतलब एग्जाम के दो मोड है, एक एनुअल एक सेमेस्टर। मान लेते हैं कि आपने अभी एडमिशन ले लिया जुलाई 2023 में, तो आपका फर्स्ट सेमेस्टर कंप्लीट हो जाएगा दिसंबर 2023 में ही। और IGNOU में जो एग्ज़ाम होते हैं वो दो बार होते हैं, मतलब कि दो सेमेस्टर में होते हैं, एक जून टर्म एंड एग्ज़ाम है, एक दिसंबर टर्म एंड एग्ज़ाम है। तो इसमें सेमेस्टर वाइज एग्ज़ाम होने के कारण आप अगर जुलाई 2023 में एडमिशन लोगे तो तुरंत ही दिसंबर 2023 में एग्ज़ाम दे सकते हो। फिर से आप जून 2024 में एग्ज़ाम दोगे, फिर जून दो हज़ार, मतलब सॉरी दिसंबर 2024 में एग्ज़ाम दोगे, ऐसे सेमेस्टर वाइज। लेकिन बहुत सारे सब्जेक्ट ऐसे भी होते हैं जो एनुअल मोड होता है, लाइक अभी जुलाई में एडमिशन लोगे तो जून 2024 में ही जाके आप एग्ज़ाम दे पाओगे। तो I hope आपको ये भी क्लियर हो गया होगा कि इसमें एग्जामिनेशन मोड क्या है। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर स्टडी मटेरियल के बारे में, ठीक है। देखिए इसमें बहुत ही क्लियरली इन्होंने लिखा हुआ है प्रिंट एंड डिजिटल। अब देखिए बहुत सारे स्टूडेंट झांसे में आते हैं। झांसे में क्या आते हैं मैं वो आपको बताता हूँ। जब आप इसमें एडमिशन के लिए अप्लाई करने जाओगे ना ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो वहाँ पर एक जगह पे चेक बॉक्स आएगा, ठीक है। चेक बॉक्स में लिखा रहेगा do you want to opt for digital, ठीक है। अगर आपने उस चेक बॉक्स पे क्लिक किया जैसी, तो आपको नीचे जो फीस है ना उसमें पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट दिखा देगा तुरंत। तो आप तो सोचोगे यार पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है, पढ़ाई वढ़ाई तो ऐसी ही कर लेंगे, ठीक है, डिग्री तो चाहिए। दोस्तों बिल्कुल भी ये नहीं करना है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो और मेरी बात सुन रहे हो तो गलती से भी डिजिटल वाले को मत चूज़ करना। आपको अभी एक्सप्लेन कर देता हूँ मैं, आप क्लियर हो जाएगा दो सेकंड में कि ऐसा क्यों बोल रहा हूँ मैं। आपको पता है मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट आते हैं और कहते हैं सर मैंने तो डिजिटल चूज़ कर लिया है, प्लीज़ बता दो कि कैसे मैं इसको दोबारा से प्रिंट में कन्वर्ट कराऊं। चक्कर काटते हैं, एक्स्ट्रा पैसा खर्च करते हैं, टाइम भी ख़राब करते हैं और सब कुछ ख़राब करने के बाद वो प्रिंट में जाते हैं, जबकि वो एडमिशन के टाइम पे ही ऐसा कर सकते थे, ठीक है। अब देखिए ऐसा क्यों कह रहा हूँ मैं, आप समझिए।
यहाँ पर टोटल 80 क्रेडिट हैं और कितने सारे आपको यहाँ पर सब्जेक्ट दिख रहे होंगे, ठीक है। मतलब ये पीडीएफ मैं अपलोड कर दूंगा इसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है, वहाँ से डायरेक्टली आप इसको देख सकते हो कि इसमें कितने सब्जेक्ट हैं। अब मैं आपको बस एक सिंपल सा क्लू ये दे देता हूँ कि दो क्रेडिट की एक बुक होती है, मतलब दो क्रेडिट का कोई सब्जेक्ट है ना उसमें एक बुक होती है, चार क्रेडिट में दो बुक होते हैं, छः क्रेडिट में तीन और आठ क्रेडिट में चार। तो आप खुद देखिए कि इतने सारे क्रेडिट के कितनी बुक्स हो सकती हैं पूरे आपके दो सालों में। दोस्तों मैं आपको बहुत ही क्लियरली बताना चाहता हूँ कि जब एग्ज़ाम आएगा तो आप रोओगे, रोओगे इसलिए क्योंकि इतने सारे बुक्स को डिजिटली मोड में आप कवर ही नहीं कर सकते हैं। मैं गारंटी देता हूँ कि आप इतनी सारी पीडीएफ को पढ़ ही नहीं सकते। जो बुक्स है ना, जो पन्ने हैं, जो कागज़ होता है, उसमें एक अलग फीलिंग होती है। हम घंटों तक पढ़ सकते हैं बुक्स को, आप घंटों तक पीडीएफ नहीं पढ़ सकते। तो बिल्कुल भी ये गलती मत करना, पंद्रह परसेंट के डिस्काउंट में झांसे में मत आना, ठीक है। तो I hope आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर एक बहुत ही सिंपल सी छोटी सी डिटेल है, वो मैं डिस्कस कर लेता हूँ जिससे कि आपको और भी ज़्यादा क्लियरिटी मिल जाए, ठीक है। वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है लेकिन आप बोर मत होना, बोर होगे तो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ छूट जाएगी। अब वो मैं डिस्कस करने वाला हूँ। एक तो ये इसमें लैब के कोर्सेज हैं, लैब के कोर्सेज के आपको मतलब बुक्स नहीं मिलेंगी, उनको डिजिटली कवर करना होगा, इन्होंने बोल रखा है। Self learning material of lab courses would be available only in digital mode, ठीक है। अब देखिए ये जो सेकंड पॉइंट, थर्ड पॉइंट और फोर्थ पॉइंट में जो भी लिखा है ना, मैं आपको मतलब जल्दी से ब्रीफ में बता देता हूँ। मान लेते हैं आपने अभी जुलाई में एडमिशन लिया और मैंने जैसा कि ऊपर डिस्कस किया था कि किसी अनसर्टेन रीजन के कारण आपने दिसंबर में इसमें छोड़ दिया, आपने पहला ही सेमेस्टर कंप्लीट किया, ठीक है। पहला सम, पहला सेमेस्टर कंप्लीट करने के बाद इसमें आप एडमिशन कैंसिल कर देते हो, तो आप post graduate certificate in geo informatics में अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। मतलब IGNOU का एक सर्टिफिकेट प्रोग्राम है जो कि छः महीने का होता है, जिसका नाम है post graduate certificate in geoinformatics. उसके लिए आप एलिजिबल हो। मैंने बताया ना ये क्रेडिट सिस्टम है, अगर आपने दो क्रेडिट भी पढ़ा तो आपके पास वो क्रेडिट रहेगा। तो इसमें आप एक सेमेस्टर में जितने क्रेडिट कंप्लीट करोगे उतने ही क्रेडिट चाहिए होते हैं post graduate certificate in geoinformatics में, तो आपको ये वाला सर्टिफिकेट मिल जाएगा। Then आप अगर मान लेते हैं कि दो सेमेस्टर आपने कंप्लीट किया, यानी एक साल पढ़ाई किया और फिर किसी अनसर्टेन रीजन के कारण अपना एडमिशन कैंसिल करा दिया, तो आप इसमें एलिजिबल हो, ऑप्ट कर सकते हो किसके लिए, पोस्ट ग्रेजुएट यानी PG diploma in geoinformatics. IGNOU में ये भी कोर्स है PG diploma in geoinformatics का, तो आप डायरेक्टली वो डिप्लोमा का सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा। बहुत अच्छी चीज़ है ये, आप मतलब क्लियर हो गया होगा आपको ये। Then मान लेते हैं कि आपने कहीं और से या फिर IGNOU से आपने PG diploma in geoinformatics कर रखा है और अब आप एमएससी इन जियो इन्फॉर्मेटिक्स करना चाहते हो, तो आप डायरेक्टली सेकेंड ईयर में इनरोल कर सकते हो अपने मतलब डिप्लोमा सर्टिफिकेट को यहाँ पर शो करके।
आई होप दोस्तों मैंने सब कुछ क्लियर कर लिया है, मतलब यहाँ पर जितनी भी आपके डिटेल्स मतलब डिस्कस करना चाहिए था वो मैंने सभी चीज़ें डिस्कस कर ली है। अगर फिर भी कुछ छूट गया होगा तो आप मुझसे डायरेक्टली टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हो। सिंपली आपको क्या करना है, टेलीग्राम ओपन करना है, सर्च करना है IGNOU BABA, सबसे टॉप पे ही मेरा ग्रुप आएगा, उसको ज्वाइन करना है, अपने क्वेश्चन पुट कर देना, या फिर आप कमेंट सेक्शन में भी बताओ, अगर कुछ इंपॉर्टेंट होगा तो मैं ज़रूर आपके आंसर करूँगा, ठीक है, जब सवालों के। इसके अलावा दोस्तों आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मेरा चैनल IGNOU के सभी इन्फॉर्मेशन के लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन है। Thank you very much.